वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका exam preparation में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। और हम लोग सॉल्व कर रहे हैं रात को नौ बजे डेली टॉप 500 mcqs, जिसमें subject wise मैंने स्टार्ट किया है। हिस्ट्री के हो चुके हैं 500 क्वेश्चन, साइंस के भी हो चुके हैं। अब हम लोग Geography स्टार्ट कर चुके हैं। तो Geography के मैंने कुछ क्वेश्चंस कराए थे, आज उनको आगे कंटिन्यू करेंगे। अगर आप न्यू हैं इस चैनल पर तो डेली रात को नौ बजे क्लास आती है और इस क्लास की pdf प्राप्त करने के लिए या फिर अदर किसी कोर्स को परचेज करने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइए और study for civil services का ऐप डाउनलोड करके आप अपना कोर्स परचेज कर सकते हैं। आप UPPSC से रिलेटेड किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, R O A R O, U P P C S या अदर स्टेट पीसीएस के साथ साथ बीईओ या फिर अपकमिंग कोई न्यू वैकेंसी है उसके लिए आप वहां पर कोर्स परचेज करेंगे और ज्ञान से कूपन कोड अप्लाई करके आप 20% का तुरंत डिस्काउंट पा जाएंगे। इसके अलावा आप ये जो नंबर दिए गए हैं इन पर कॉल या मैसेज करके भी जानकारी ले सकते हैं। study for civil services के जरिए से आप बेस्ट स्टडी मटेरियल पा सकते हैं, जिसमें आपको पेड क्विज मिल जाएंगी, pdf नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके साथ साथ आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें सेक्शनल टेस्ट भी हैं और फुल लेंथ टेस्ट भी मिल जाएंगे आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग। और अब आप न्यू कोर्स जब ज्वाइन करते हैं, फुल पेड कोर्स लेने पर आपको रिकॉर्डेड क्लासेस भी प्रोवाइड की जाएंगी। जो डाउट होते हैं आप उनके लिए अलग से ग्रुप प्रोवाइड किया जाएगा, जिसमें आप डाउट अपने क्लियर कर सकते हैं, डिस्कशन कर सकते हैं। तो ये हो गई आपके कोर्स से रिलेटेड जानकारी। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, आज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। और ये जो सारे क्वेश्चंस हैं, आप जो भी कोर्स भी लेते हैं तो लेटेस्ट ट्रेंड और पैटर्न को ध्यान में रखते हुए आपका कोर्स डिज़ाइन किया गया है, जो आपके सिलेक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बेहतर साबित होगा। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जल डमरू मध्य अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के सबसे निकट है? आपको पता है इंटरनेशनल डेट लाइन कौन सी है, तो जीरो डिग्री है, जो ग्रीनविच मेरिडियन लाइन भी कही जाती है, लंदन से होकर के गुजरती है। अब इसमें बताना है कौन सी स्टेट है जो सबसे पास में है इस इंटरनेशनल डेट लाइन के। पहला ऑप्शन है मलक्का जलडमरू मध्य, ऑप्शन बी है बेरिंग स्ट्रेट, ऑप्शन सी है फ्लोरिडा स्ट्रेट या ऑप्शन डी है जिब्राल्टर स्ट्रेट। इनमें से सही उत्तर का चयन करना है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बेरिंग स्ट्रेट। अब इसके बारे में जान लीजिए, बेरिंग स्ट्रेट जो है ये बेरिंग सी को चुक्ची सी से कनेक्ट करती है, जो कि अलास्का और रसिया को सेपरेट करने का भी कार्य करती है। तो ये हो गई बेरिंग स्ट्रेट जो सबसे पास में है ग्रीनविच मेरिडियन लाइन के, ऑप्शन बी करेक्ट है। इसके अलावा बाकी जो भी ऑप्शन दिए गए हैं उनको भी देख लीजिए। ये जो मलक्का स्ट्रेट है अंडमान सी को साउथ चाइना सी से कनेक्ट करती है। फ्लोरिडा आप जान लीजिए, फ्लोरिडा स्ट्रेट गल्फ ऑफ मैक्सिको को अटलांटिक ओशन से कनेक्ट करती है और जो जिब्राल्टर स्ट्रेट है ये मेडिटेरेनियन सी को अटलांटिक ओशन से कनेक्ट करती है। तो ये सारी हो गई स्ट्रेट्स। अब टू सेवेंटी सेकेंड क्वेश्चन है, कोलडैम जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश में किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन ए है नर्मदा, ऑप्शन बी है सतलज, ऑप्शन सी है गोमती, ऑप्शन डी है सरयू। इसका आंसर आप यूं भी आसानी से दे सकते हैं क्योंकि हिमाचल प्रदेश में पूछी गई है और हिमाचल प्रदेश में आपको याद रखना इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Sutlej river. Next question है, भारत का पहला सोलर थर्मल पावर स्टेशन किस राज्य में बना है? ऑप्शन ए है राजस्थान, ऑप्शन बी है झारखंड, ऑप्शन सी है बिहार और ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, राजस्थान में भारत का पहला सोलर थर्मल पावर स्टेशन बना हुआ है। टू सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक देश की सीमा लाल सागर से नहीं लगती है? ऑप्शन ए है कजाकिस्तान, ऑप्शन बी है सऊदी अरब, ऑप्शन सी है यमन और ऑप्शन डी है सूडान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसमें कजाकिस्तान की जो सीमा है वो नहीं लगती है रेड सी से। इसके अलावा जो सऊदी अरब है, यमन है, सूडान है, इनकी सीमा लगती है रेड सी से। तो रेड सी से कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं जो जुड़ी हुई हैं, जो बॉर्डर शेयर करती हैं, उनको याद कर लीजिए। इसमें सऊदी अरब तो दिया ही गया है, यमन भी दिया गया है, सूडान दिया गया है। इसके अलावा मिस्र है, इरिट्रिया है, जिबूती है, इजराइल है और जॉर्डन है, जिनकी सीमा लगती है रेड सी से। तो ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट है, जिसकी सीमा नहीं लगती है रेड सी से। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन की स्थापना कहाँ की गई? ऑप्शन ए है कलपक्कम, ऑप्शन बी है कोटा, ऑप्शन सी है तारापुर और ऑप्शन डी है नरौरा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी तारापुर में। टू सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? Which of the following pair is not correctly matched? Option A है, इसमें केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान भोपाल में दिया गया है। ऑप्शन बी है केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान मैसूर में। ऑप्शन सी है केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ में और ऑप्शन डी है केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में। एक बार इंग्लिश में भी देख लीजिएगा, जैसे आपको हिंदी में नहीं आता तो इंग्लिश में लर्न हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन ए है ये करेक्टली मैच्ड नहीं है। Central fuel research institute Jharkhand में है, ना कि भोपाल में है। ये ऑप्शन इनकरेक्ट है, बाकी सारे सही दिए गए हैं। Central food technological research institute Mysore में है, central drug research institute Lucknow में है, सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट ये चेन्नई में है। अगला प्रश्न है, विश्व में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक, उपभोक्ता और आयातक देश कौन सा है? ऑप्शन ए है चाइना, ऑप्शन बी है यूएसए, ऑप्शन सी है भारत और ऑप्शन डी है ब्राज़ील। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जूट के संदर्भ में गलत कथन बताना है। तो ऑप्शन ए है मानसून के मौसम के दौरान गर्म और उच्च आर्द्र जलवायु जूट उत्पादन के लिए उपयुक्त नहीं है। ऑप्शन बी है जूट को उत्पादन के लिए जलोढ़ मिट्टी और भारी वर्षा की आवश्यकता होती है। ऑप्शन सी भारत दुनिया में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है। और ऑप्शन डी है जूट एमएसपी व्यवस्था में शामिल है। इसका करेक्ट आंसर देख लीजिए, हो जाएगा ऑप्शन ए, क्योंकि मानसून के मौसम के दौरान गर्म और उच्च आर्द्र की जलवायु जूट उत्पादन के लिए उपयुक्त होती है। और दुनिया में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक देश आपको बांग्लादेश याद रखना है। पिछले डेटा के अनुसार यही है, अभी नया डेटा आता है तो चेंजेस होंगे तो वो बताए जाएंगे आपको। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में कोल बेड मीथेन के उच्चतम संसाधन है? ऑप्शन है उड़ीसा, ऑप्शन बी है गुजरात, ऑप्शन सी है झारखंड और ऑप्शन डी है छत्तीसगढ़। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी झारखंड। अगला प्रश्न है, भारत में किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई तीसरी सबसे अधिक है? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है राजस्थान, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश और ऑप्शन डी है कर्नाटक। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी राजस्थान में। जबकि राष्ट्रीय राजमार्ग की सबसे ज़्यादा लंबाई अगर पहले नंबर पर पूछा जाए तो महाराष्ट्र की है। टू एटी फर्स्ट क्वेश्चन है, इवेंट होराइजन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है सोलर ग्लेयर से, ऑप्शन बी है ब्लैक होल से, ऑप्शन सी है टेलीस्कोप या ऑप्शन डी है नन ऑफ द अबव। इसका करेक्ट आंसर चूज करेंगे ऑप्शन बी ब्लैक होल से। ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन है, ओसेनिया महाद्वीप को कितने भागों में विभाजित किया गया है? ऑप्शन ए है फोर, ऑप्शन बी है फाइव, ऑप्शन सी है सिक्स और ऑप्शन डी है सेवन। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए फोर पार्ट्स। ये फोर पार्ट्स याद कर लीजिए कौन कौन से हैं। इसमें पहला तो ऑस्ट्रेलेशिया है जिसमें ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड आ जाता है, सेकंड है मेलानेशिया, थर्ड है माइक्रोनेशिया और फोर्थ है Polynesia. Two eighty third question है, सही कथन का चयन कीजिए। कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, इन स्टेटमेंट को देख करके बताना है कौन सा उत्तर सही होगा। पहला स्टेटमेंट है प्रशांत महासागर का आकार त्रिकोण है। सेकंड है अटलांटिक महासागर का आकार एस की तरह है। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट दिया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों स्टेटमेंट करेक्ट दिया गया है। टू एटी फोर्थ क्वेश्चन है, पॉइंट पेड्रो निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? ऑप्शन ए है श्रीलंका, ऑप्शन बी है नेपाल, ऑप्शन सी है पाकिस्तान और ऑप्शन डी है अफगानिस्तान। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए श्रीलंका में पॉइंट पेड्रो स्थित है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में आया आपदा की उत्पत्ति की दृष्टि से गलत युग्म का चयन करें। इसमें पहला है सिनबंग ज्वालामुखी सुमात्रा इंडोनेशिया में, ऑप्शन बी है साफ्रियर कैरेबियाई द्वीप में, सी है निरागोंगो ज्वालामुखी ये विरुंगा राष्ट्रीय उद्यान कांगो गणराज्य में दिया गया है और ऑप्शन डी है सेमरू ज्वालामुखी न्यूयॉर्क में। इसमें से इनकरेक्ट हो जाएगा ऑप्शन डी सेमरू ज्वालामुखी न्यूयॉर्क में दिया गया है, जबकि यह इंडोनेशिया के पूर्वी जावा द्वीप में सुमेरु ये जो ज्वालामुखी है इसका विस्फोट हुआ था, तो ऑप्शन डी करेक्ट है।
अगला प्रश्न है, कृत्रिम वर्षा के संदर्भ में सही कथन का चयन करें। तो पहला कथन है, कृत्रिम बारिश कराने के लिए केवल संवहनी बादलों को ही सृजित किया जा सकता है। सेकेंड स्टेटमेंट है, क्लाउड सीडिंग प्रदूषण से लड़ने में मदद नहीं कर सकती है। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही दिया गया है, इन ऑप्शंस को देख करके बताना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल एक। ये जो कृत्रिम बारिश है ये प्रदूषण से लड़ने के लिए ही तैयार की जाती है और इसमें संवहनी बादलों को अर्थात इसमें कन्वेक्टिव क्लाउड्स को, को क्रिएट किया जाता है, इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला प्रश्न है, सही कथन का चयन करें। कथन देख लीजिए दोनों। पहला कथन है, मरुस्थल उन क्षेत्रों में बनते हैं जहां वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती है। सेकंड है, मरुस्थल बायोम की जलवायु ऊंचाई और अक्षांश द्वारा परिवर्तित होती है। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। जहां पर भी 25 सेंटीमीटर से बारिश कम है उन्हें मरुस्थल की अर्थात डेजर्ट की कैटेगरी में रखा जाता है, वहां पर डेजर्ट होता है। मरुस्थल बायोम की जलवायु डिपेंड करती है ऊंचाई कैसी है या अक्षांश, तो इनके द्वारा ये परिवर्तित होता रहता है। ये मैंने आपको क्लासेस में पढ़ाया इंडियन Geography में, उसमें भी मैंने ये टॉपिक कंप्लीट करा दिया था। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो playlist में मैंने सारी क्लासेस ऐड कर रखी हूँ, ज़रूर देख लीजिए। इसके बाद अगला प्रश्न है, महाद्वीपीय बहाव सिद्धांत continental drift theory was proposed by Alfred Wegener in which year? Option A है 1901, ऑप्शन बी 1912, ऑप्शन सी है 1918 या फिर ऑप्शन डी है 1920। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 1912 में महाद्वीपीय बहाव सिद्धांत को अल्फ्रेड वेगनर के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। टू एटी नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित तत्वों को भूपर्पटी में उनकी प्रचुरता के संबंध में घटते क्रम में व्यवस्थित करना है। इसमें ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम और आयरन को लेकर के ऑप्शंस दिए गए हैं और इन ऑप्शंस को देखते हुए आपको सही उत्तर का चयन करना है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसमें सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन, सिलिकॉन, देन एल्यूमिनियम और फिर आयरन होता है। आज के सेट का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक बहिर्जात भू आकृति प्रक्रिया नहीं है? Which of the following is not an exogenic geomorphic processes? Option A निक्षेप, ऑप्शन बी पटल विरूपण, ऑप्शन सी है अपक्षय और ऑप्शन डी है अपरदन। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पटल विरूपण। तो आज के सेट में हम लोगों ने Geography के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखे हैं। आई होप आपको समझ में आए होंगे। किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार का डाउट है आप कमेंट करके बता सकते हैं, पूछ सकते हैं। आपका जो सुझाव है वो भी कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी pdf आपको परचेस करनी है या अदर कोई पेड ग्रुप आपको परचेस करना है तो आप गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के study for civil services का ऐप डाउनलोड करेंगे। वहाँ पर आपको कोर्स की जानकारी दी गई है। जिस भी कोर्स की आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, जिस भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप ज्ञान सर कूपन कोड अप्लाई कर 20% का तुरंत डिस्काउंट पा जाएंगे। तो ये हो गई आपके कोर्स से रिलेटेड जानकारी। इसमें आपको फुल स्टडी मटेरियल दिया जाता है, डेली प्रैक्टिस कराई जा रही है। आपके सिलेक्शन के लिए जो इंपॉर्टेंट जो नोट्स होने चाहिए, जो मटेरियल होना चाहिए, वो सब आपको प्रोवाइड किया जाता है। लेटेस्ट ट्रेंड और पैटर्न को ध्यान में रखते हुए अगर सिलेक्शन की तैयारी करनी है तो आप इस कोर्स को ज्वाइन करना ना भूलें। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। ऐसे ही और क्वेश्चंस के साथ मैं आती हूँ अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।